दोस्तो आज हम आपके लेकर आए हैं मुरपडा नम्किन की recipe खाने में बहुती टेस्टी बनाने में बहुती आसाने 5 मिनट में बनकर तयार हो जाएगे और आप इसको एक महीने तक इस्टोर करके भी रख सकते हो खाने में बहुती टेस्टी होगी तो इस रच्चा बंदरना इसको जरब बुराइए तो recipe start करते हैं दोस्तो हमने रखे गेस पर एक कड़ाई और हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मस आशों का आप इसकी जगे रिफाइन ओयल भी ले चकते हो और इसको हम गर्म होने देंगे तो ओयल गर्म हो गया हम इसमें डालें आजा कप कच् प्रीद को आब इनको हम भी गडाई करेंगे तो इनको हम धीमिगेस पर फ्राइ कर लेंगे अवात मूबि दाने देंगें सेखे चुके हैं अब इनको हम निकार लिएंग घडाई से बार आप हम उनसें चम्मा राई जिस दहस्व भी कहते हैं और इसके हम इसमें डालें आद चम्मा जीरा इनको हम चटकने देंगे जीरा राई चटक गई अब इसमें डालें दो कटीगी हरी मिर्ची इनको भी हम फ्राइगा लेंगे को सेकें तक मिर्ची फ्राई हो चुके हैं आप हम इसमें डालेंगे थोड़े से कड़ी पते इसी के साथ हम इसमें डालेंगे कडी पत्ते फ्राई हो गें श्रॉंळी प्रसराइगे इन भून्हे इनको भी अम फ्राइगा लेंगे एसी के साथ हम श्रॉंद नालेंगे एक चमाच कष्मीरी लाल मीची पाउडर होरा डालें एक चोताई चमाच हल्दी पाउड़र होड़र और इसमें जाएगा आदा चमाच धनिया पाउडर होरा इसमें आएगा आदा चमाच उकाला नमाक और डालेंगे आज़ा शपीद नमक अब इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग इसमें हमने शित्रिया से डाल दिया है दो चुटकी बरके आप उसकी जगे आम जो पाउडर भी डाल सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे मुनी हुई मुपली के दाने और अब इसमें जाएगा इंबर मुरा जिसे लाई भी कहते हैं हम डाल देंगे और इनको हम चलाते रहेंगे पहले हम इसको मिला लेंगे फिर इसकी वार हम थोड़ी सी ओड डालेंगे हमने आपर 200 ग्राम लाई लिए अब हम इसमें डालेंगे आप चमाज लान मेची का पावडर और इसमें डालेंगे बची हुई लाई अब इसको हम ठ्राई करेंगे अब हम इसमेंड़ा लेंगे काली मिर्ची का पावडर लाई अची से फ्राई हो गई है और यह कुरकुरी भी हो गई है आप कर देंगे सको बन तो दोस्तों हमारी बन का तयार है मर्मुरा नमकी आप इसको बना लेंगे एक मेने तक श्टूकर के भी डख सकते यह विल्कुल भी खराब होने वाल नहीं है जब भी आपका मन हो तो नहीं का लेंगे और नहीं का लेंगे आपका